दोस्तों, अभी जो आप वीडियो के अंदर देख रहे हो वो गोल्ड का तीन महीने का चार्ट है। आप देख सकते हो गोल्ड ने तीन महीने के चार्ट के ऊपर 2011 के हाइस के ऊपर एक कंफर्टेबल क्लोजिंग दी है, जो हमें ये बताती है कि गोल्ड के तीन महीने के चार्ट के ऊपर एक बड़ा ब्रेकआउट आया है। इससे हमें यही पता चलता है कि गोल्ड अभी एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड के अंदर है और आने वाले महीनों में गोल्ड के अंदर तेज़ी बढ़ने वाली है। दोस्तों, ये तीन महीने का चार्ट है तो आपको ये समझना पड़ेगा कि तेज़ी तुरंत नहीं बनेगी, लेकिन आने वाले महीनों में गोल्ड के अंदर एक अच्छी तेज़ी बन सकती है। इसका सीधा मतलब यह है कि 2023 में गोल्ड में एक अच्छी तेज़ी बनी रहेगी। अगर हम गोल्ड के तीन महीने के चार्ट से गोल्ड के एक महीने के चार्ट पर चलते हैं तो हमें ये पता चलता है कि गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर गोल्ड एक बहुत ही अच्छे ब्रेकआउट लेवल के पास है। गोल्ड जैसे ही मंथली चार्ट के ऊपर अप्रैल 2023 में ये रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोजिंग देता है, गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर भी एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट आएगा जो गोल्ड की कीमतों को और ऊपर लेके जाएगा। गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर अगर हम एमएसीडी इंडिकेटर का इस्तेमाल करते हैं तो हमें पता चलता है कि एमएसीडी लाइन ने सिग्नल लाइन को दो साल के बाद नीचे से ऊपरी तरफ तोड़ा है, जो हमें बताता है कि यहाँ से गोल्ड के अंदर तेज़ी आने वाले महीनों में बढ़ने वाली है, यानी कि 2023 में गोल्ड के अंदर एक अच्छी तेज़ी ज़रूर बनेगी। गोल्ड के मंथली चार्ट से अगर हम गोल्ड के वीकली चार्ट पर जाते हैं तो हमें पता चलता है कि वहाँ पर भी पॉजिटिव सिग्नल मिल रहे हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, गोल्ड उसके वीकली चार्ट के ऊपर हायर हाई और हायर लो ये बुलिश फॉर्मेशन के अंदर काम कर रहा है। अगर किसी को लगता है कि यहाँ से गोल्ड के अंदर एक बड़ी गिरावट आने वाली है तो उसे समझना पड़ेगा कि गोल्ड को उसके लिए सबसे पहले 1805 डॉलर के नीचे क्लोजिंग देनी पड़ेगी, तभी यह चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो सकता है और फिर गोल्ड के अंदर एक बड़ी गिरावट आ सकती है। लेकिन दोस्तों, अभी जो सिचुएशन बनी है वो ये क्लियर इंडिकेट कर रही है कि गोल्ड के वीकली चार्ट के ऊपर हायर हाई और हायर लो ये बुलिश फॉर्मेशन बन चुका है, तो यहाँ से कंसोलिडेशन हो सकता है, लेकिन उसके बाद एक अच्छी तेजी गोल्ड के अंदर 2023 में ज़रूर बन सकती है। गोल्ड के वीकली चार्ट से अगर हम गोल्ड के डेली चार्ट पर जाते हैं तो हमें पता चलता है कि गोल्ड डेली चार्ट के ऊपर कंसोलिडेशन कर रहा है। दोस्तों, हमने हमारे पिछले वीडियोस के अंदर आपको क्लियरली बताया था कि बहुत ही कम समय में गोल्ड के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बन चुकी है और अभी समय आ चुका है कि गोल्ड थोड़ा कंसोलिडेट करे।
आप देख सकते हो गोल्ड उसके डेली चार्ट के ऊपर 2003 डॉलर से 1935 डॉलर के एरिया में कंसोलिडेट हो रहा है। तो अगर आने वाले दिनों में गोल्ड 2003 डॉलर को ऊपरी तरफ तोड़ता है तो गोल्ड के अंदर तेज़ी बढ़ सकती है, और अगर गोल्ड 1935 डॉलर को नीचे की तरफ तोड़ता है तो गोल्ड के अंदर गिरावट आ सकती है। दोस्तों, जैसे कि अभी हमने वीडियो के अंदर देखा, तीन महीने का, महीने का और वीकली चार्ट हमें क्लियर सिग्नल दे रहे हैं कि 2023 में आने वाले महीनों में बहुत ही अच्छी तेज़ी बनी रहेगी। उसी समय पे डेली चार्ट ये क्लियर बता रहा है कि गोल्ड के अंदर कंसोलिडेशन हो रहा है। तो ये कंसोलिडेशन से जैसे ही ब्रेकआउट आता है, हमें लगता है गोल्ड के अंदर तेज़ी बढ़ सकती है। लेकिन दोस्तों, ब्रेकआउट का वेट करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर ब्रेकडाउन आता है तो गोल्ड के अंदर गिरावट भी आ सकती है। सिल्वर की तरह ही हमने आपको गोल्ड के अंदर भी दो सिनारियोज बताए हैं। पहला सिनारियो ये है कि गोल्ड उसके पुराने हाई तक ऊपर जा सकता है और उसके पुराने हाई के नीचे कंसोलिडेट हो सकता है। दूसरा सिनारियो ये बताया है कि गोल्ड उसके पुराने हाई को ऊपरी तरफ तोड़ सकता है और वहां से फिर गोल्ड के अंदर गिरावट आके गोल्ड नीचे की तरफ कंसोलिडेट हो सकता है। दोस्तों, ये दोनों सिनारियो में एक बात तो कॉमन है कि आने वाले हफ्तों में गोल्ड के अंदर कंसोलिडेशन होना चाहिए। अगर ये कंसोलिडेशन होता है तो वो गोल्ड की अगली तेज़ी के लिए बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, हमने आपको वीकली, मंथली और तीन महीने का चार्ट दिखाया है और तीनों चार्ट के ऊपर पॉजिटिव संकेत है। तो अगर छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर यानी कि एक दिन के चार्ट के ऊपर कंसोलिडेशन होता है तो वो गोल्ड की अच्छी तेज़ी के लिए बहुत ही अच्छा होगा और उसी समय पे आपको गोल्ड के अंदर खरीदारी का मौका भी मिल सकता है। तो ये कंसोलिडेशन का हमें वेट करना चाहिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.